आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात क्लियर करना चाहती हूँ। आज की ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर होगी, लेकिन फुल्ली इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें बिना स्किप किए, क्योंकि ये वीडियो आपकी रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत दिनों से जो आपकी रिक्वेस्ट आ रही थी वेज चिकन, वीगन चिकन की recipe शेयर करो, उस टॉपिक पे ही आज की ये वीडियो लाई हूँ। बहुत रिसर्च करके आज की वीगन चिकन की recipe लाई हूँ, जिस चिकन को बनाकर आप महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और इसे मैंने केएफसी स्टाइल में फ्राई करके भी आपको इसी वीडियो में दिखाया है। वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूँ सुनीता, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल सोनीस किचन।
सबसे पहले डेढ़ कप न्यूट्रेला को पानी में डाल करके भीगने के लिए रख दे। अब आधा किलो गेहूं का आटा या फिर मैदा लेकर, जैसे रोटी या पराठे के लिए आप आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही आटा लगाकर 20 मिनट के लिए आटे को ढककर छोड़ दे। आटे को जब हम रेस्ट करने के लिए रखते हैं उसमें ग्लूटन डेवलप हो जाती है और फिर उस आटे को इस तरीके से पानी में डाल करके एक घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दे। अब ये जो आटा है मैदे का है और आटा अच्छे से भीग चुका है। अब इस आटे को हम अच्छे से धोएंगे। ऐसे करने से इसकी जो स्टार्च है वो पानी में निकल जाएगी और ग्लूटन अलग हो जाएगी। हमें ग्लूटन चाहिए और मैंने मैदा इसीलिए लिया है क्योंकि मैदे में अच्छी क्वांटिटी में ग्लूटन होती है। आप चाहे तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं और ग्लूटन अनहेल्दी नहीं है, आप चाहे तो गूगल में चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऐसे हम धोएंगे आटे को और स्टार्च जब अच्छे से निकल आएगी पानी को हम अलग कर देंगे और पानी फ्रेश वाली ले लेंगे। और ये पानी को आप नाली में ना बहाएं, ये पानी को आप प्लांट्स में डाल दीजिए और पानी को तब तक चेंज करें जब तक इसकी ग्लूटन अलग हो जाए और पानी बिल्कुल साफ ना हो जाए। और हमें इस वीगन चिकन को बनाने के लिए ग्लूटन क्यों चाहिए? ग्लूटन हमें इसीलिए चाहिए क्योंकि ये ग्लूटन हमें मीठी वाली टेक्सचर देगी और बाइंडिंग आएगी हमारी चिकन वाली जो पूरे मिक्सचर में। और आप कोई भी वीगन मीट, कोई भी कंपनी की वीगन मीट के इंग्रेडिएंट लिस्ट को चेक करेंगे उसमें भी वीट फ्लावर ग्लूटन उनका पहला इंग्रेडिएंट होता है। वैसे वीट फ्लावर ग्लूटन तो लिख देते हैं लेकिन होता मैदे का है। अब देखिए सोया बड़ी जो हमने भिगो कर रखा था इसे अच्छे से निचोड़ करके मैंने मिक्सर जार में ले लिया और दो तीन बार चर्न करने से ये देखिए कुछ इस तरह की टेक्सचर हमें मिल जाती है, चिकन मिन्स जैसी। अब इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू को बढ़ाने के लिए एक घिसा हुआ गाजर, आधा घिसा हुआ चुकंदर यानी कि बीटरूट डाल देंगे। बीटरूट और कैरेट को आप ग्रेट करके डाल दें इस तरीके से।
अब इसमें डालेंगे हम आधा कप करीब सोया पाउडर। जो सोयाबीन होता है ना, जो बीज होता है, उसको बस ग्राइंड करके मैंने घर पर ही पाउडर बनाया है। ये लगभग मैं आधा कप डाल रही हूँ। हम पूरा प्रोटीन रिच बनाएँगे इस वीगन चिकन को। तो यहाँ पर फ्लेवर के लिए मैं प्याज का पाउडर डालूँगी, दो चम्मच और लहसुन का पाउडर एक चम्मच। प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर पाउडर कैसे बनानी है ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। अब मैं ले रही हूँ मैगी मैजिक वेजिटेरियन क्यूब्स। ये बहुत टेस्टी लगती है जब हम किसी चीज़ में डालते हैं तो मैं ये लेकर आई थी डी मार्ट से तो मैं डाल दे रही हूँ। अगर ये आपका, आपके पास नहीं है तो आप मैगी मैजिक मसाला इजीली मिल जाएगा कोई भी ग्रॉसरी स्टोर में, उसमें से भी दो पैकेट डाल सकते हैं। अब इसमें जो हमने ग्लूटन को अलग किया था वो डाल देंगे। देखिए ग्लूटन की क्वांटिटी मेरी हाथ में एकदम से आ रही है, इतनी होनी चाहिए। थोड़ी बहुत कम ज़्यादा होता है तो चलता है। एक छोटी चम्मच विनेगर डालेंगे और दो चीज़ स्लाइस डाल रही हूँ मैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो चीज़ डालें, लेकिन अगर आप वीगन हो तो आप न्यूट्री ईस्ट फ्लेक्स आप डाल सकते हैं। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे और हमें मिलेगा कुछ इस तरह की टेक्सचर। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल मीट वाली आ गई है और बहुत ही प्यारा कलर आया है क्योंकि हमने इसमें बीटरूट डाला था। देखिए लग रही है ना बिल्कुल मीट जैसी। अब क्योंकि हमने इसमें ग्लूटन डाला था इस वजह से इससे अभी किसी भी शेप में कन्वर्ट करना बहुत आसान है। तो चलिए अब चिकन लेग पीस के शेप में इसे रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने कुछ आइसक्रीम स्टिक्स ले लिए हैं और हाथों को ज़रा सा गीला कर लीजिए पानी लगा करके। थोड़ा थोड़ा इसमें से हमें पोर्शन लेना है और देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, आपको स्ट्रेच करना है और फिर इसे लपेटता जाना है, यानी कि रोल करना है। और आपको ये पूरा स्टिक को कवर करना है ताकि कोई भी इसे देख करके तुरंत गेस ना कर पाए कि ये वीगन चिकन है या वेज चिकन है या ये रियल चिकन नहीं है। आपको थोड़ी सी हाथों की कलाकारी यहाँ पर दिखानी होगी, बिल्कुल लेग पीस जैसी आपको शेप देना है। और हाँ, इस लेग पीस को बहुत बड़ा ना बनाएँ क्योंकि इसे हम स्टीम भी करेंगे, जिस वजह से ये थोड़ी सी और फूल जाती है, तो अभी से बहुत ज़्यादा बड़ा इसे ना करें। ये देखिए हमारा एक लेग पीस रेडी हो गया है। इसे स्टीम करना बाकी है, शेप रेडी हो गया है इसका। अभी इसे साइड में रखते हैं। इसी तरीके से बाकी सारे लेग पीस बनानी है, लेकिन एक छोटा सा ट्विस्ट आएगा बीच में, आप देखते रहिए।
इन केस आपने जो ये मीट का मिक्सचर बनाया है, यानी जो ये डो है, अगर थोड़ा ज़्यादा गीला हो गए हो, शेप देने में प्रॉब्लम आ रही हो, तो आप इसमें थोड़ी सी सोया फ्लावर यानी कि सोयाबीन का आटा डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। आप चाहे तो लेग पीस को इस तरीके से रेडी कर सकते हैं, बट अगर आपको स्किन वाली चिकन का लुक लाना हो तो इसके ऊपर हम राइस पेपर रैप करेंगे। राइस पेपर आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, मैंने भी ऑनलाइन ही लिया था और ये बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। देखिए, एक राइस पेपर को मैंने हाफ हाफ कर लिया है। इसे जस्ट पानी, नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी में हमें डिप करना है और तुरंत ये सॉफ्ट हो जाती है। देखिए, ऐसे डिप करके आपको एक प्लेट के ऊपर इसे रखना है और इसके ऊपर जो हमने लेग पीस का शेप देकर रेडी किया है इसे रख कर आप जितना क्लीनली नीटली इसे रैप कर सकते हैं उतना करिए, जो कि दिखने में बिल्कुल रियल लगे। देखिए कुछ इस तरीके से। जब ये राइस पेपर हम रैप करते हैं ना, इसमें टेक्सचर ऐसा आता है जैसे चिकन में स्किन होती है, तो जब हम फ्राई करते हैं उसकी जो स्किन है बहुत अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो जाती है, वो वाली टेक्सचर इसमें मिलती है। अगर आपको लग रहा है कि राइस पेपर ऑनलाइन मंगाओ फिर इसमें रैप करो, इतना मगजमारी कौन करेगा, तो आप ये स्टेप को स्किप कर सकते हैं। बिना ये राइस पेपर रैप करे भी चिकन लेग पीसेस बहुत अच्छी लगती है। मैं भी कुछ लेग पीसेस में राइस पेपर रैप करूँगी और कुछ ऐसे ही रखूँगी। अब इसे स्टीम कर लेते हैं। कढ़ाई में पानी मैंने ले लिया है, गर्म हो गया है पानी। एक वायर रैक रखा है और एक प्लेट को ऑयल लगाकर ग्रीस कर लिया है। अब क्योंकि प्लेट छोटा है तो मैं बैचेस में लेग पीसेस को स्टीम करूँगी। पहले बिना राइस पेपर रैप किया हुआ यानी कि विदाउट स्किन वाला लेग पीसेस हम स्टीम करेंगे। ढककर मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए इसे स्टीम होने दें और स्टीम होने के बाद आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी फूल जाती है। अब इसे निकाल लेते हैं। देखिए मैंने निकाल लिए है। दूसरे बैच अभी स्टीम हो रही है जो स्किन वाली है और इसे भी पाँच से सात मिनट के लिए हम स्टीम कर लेंगे। और बिल्कुल इसी तरीके से तीन बैचेस में सारे चिकन के पीसेस को मैंने स्टीम करके फिर इसे निकाल कर रूम टेम्परेचर में ठंडा कर लिया है। अब हमारे chicken leg pieces room temperature में आने के बाद कुछ इस तरह के दिख रहे हैं। कलर और टेक्सचर आप देख ही रहे हैं। मुझे तो लग रहा है कि ये बिल्कुल रियल चिकन जैसे ही दिख रहे हैं। बाकी आप बताएंगे कि आपको ये कैसे लग रहे हैं। ये जो स्किन वाली चिकन पीसेस है ना, इसे जब आप फ्राई करते हैं तो ये बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत क्रिस्पी फ्राई होते हैं।
आप इसे भी फ्राई करेंगे, ये भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। अभी मैं स्किन वाले चिकन लेग पीसेस को के स्टाइल में फ्राई करके आगे आपको बताने वाली हूँ। और अगर आपको लेग पीस जैसे शेप नहीं देनी है, करी कट चिकन चाहिए तो हमने जो चिकन का मिक्सचर बनाया था, उसे आप ऐसे ही स्टीम कर लीजिए और फिर इस तरीके से तोड़ लीजिए। आपके पास बोनलेस चिकन पीसेस रेडी हो जाएँगे। इसकी आप करी बना सकते हैं, चिकन चिल्ली बना सकते हैं और ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। यानी कि शेप देना ये सब का झंझट ही नहीं रहेगा। अब इसे आप स्टोर करके फ्रीज़र में रख सकते हैं। देखिए जिपलॉक बैग में आपको भरनी है या फिर किसी भी एयरटाइट कंटेनर पे भर के जहाँ पर आप बर्फ़ जमाते हैं फ्रिज में, वहाँ पर स्टोर करके दो महीने तक आप आराम से इसे स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको बनानी हो 10 मिनट पहले निकालिए, रूम टेम्परेचर में आने के बाद जैसे आप चिकन बनाते हैं उस तरीके से बना सकते हैं। इसकी प्रोसेस थोड़ी सी अलग होती है नॉर्मल चिकन से। आप कहेंगे तो मैं करी भी इसकी बनाकर दिखाऊँगी, लेकिन आज के स्टाइल में इसे मैं फ्राई करके बताऊँगी। तो चलिए फ्राई करने के लिए सबसे पहले दो बड़े चम्मच मैदा लेंगे, एक डेढ़ बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे, दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटे चम्मच सोया सॉस, एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, चाहे तो सिर्फ अदरक का पेस्ट ले सकते हैं, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैं ले रही हूँ ऑरिगेनो। ऑरिगेनो ना हो तो पिज़्ज़ा के साथ आती है ना पिज़्ज़ा सीजनिंग, वो भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रहे चिकन में नमक है और यहाँ पर सोया सॉस भी है, तो बहुत ही कम नमक डालें। थोड़ी सी पानी डालेंगे और एक थिक सा बैटर रेडी कर लेंगे। और ये देखिए बैटर रेडी हो चुका है। इस मैरिनेशन में हमारा रेडी किया हुआ चिकन लेग पीसेस को डाल करके चाहे तो थोड़ी देर मैरिनेट होने के लिए रख दे, चाहे तो तुरंत भी फ्राई कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। बस इसमें हमें कट लगानी है, जो कि मैं भूल गई हूँ, अभी लगा लेते हैं। जैसे बस चिकन लेग पीसेस में हम कट लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें कट लगानी है। इससे क्या होगा, मैरिनेशन अंदर तक जाएँगे, फ्लेवर्स अंदर तक आएँगे। देखिए कुछ इस तरीके से। मुझे तो ये बहुत रियल दिख रहे हैं। आप बताना दोस्तों, मैं बनाई हूँ तो मुझे अच्छा ही लगेगा, आप बताएँगे तो पता चलेगा सही में अच्छे बने हैं कि नहीं। अब देखिए मैरिनेट हो चुके हैं। चलिए इसके ऊपर एक क्रिस्पी कोटिंग देने के लिए मैंने लिए है कॉर्नफ्लेक्स, जो कि बीस रुपए की एक पैकेट आती है। बस हाथ से ऐसे तोड़ लेंगे तो चूरा बन जाएगा इसका, और इसकी हमें कोटिंग करनी है। वैसे K F C style K F C style जो चिकन फ्राई होती है उसकी प्रोसेस थोड़ी लंबी होती है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट बहुत आसान तरीका बता रही हूँ। वैसे ही हमारा वीडियो इतना लंबा हो चुका है, अगर मैं लंबा प्रोसेस बताऊँगी तो इसकी एक फिल्म वाली वीडियो बन जाएगी, फिर आप देखेंगे ही नहीं।
एनीवेज देखिए मैंने अच्छे से कॉर्नफ्लेक्स के साथ लेग पीस को कोट कर लिया है। इसी तरीके से सभी लेग पीसेस को कोट करके चाहे तो इस तरीके से आप रेडी करके जिप लॉक बैग में डाल करके फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं और जब मन करे तब निकाल कर फ्राई करके एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर तेल गरम हो चुकी है, हमें इस लेग पीसेस को मीडियम गरम तेल में मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई हो जाने दें। जब हाफ फ्राई हो जाए ना तभी इसे हमें पलटना है। पलटने के बाद इवनली चारों तर, तरफ से जब ये अच्छे से गोल्डन कलर की हो जाए, क्रिस्पी हो जाए, तभी हमें निकाल करके इसे गर्मा गर्म परोसनी है। जब आपको इसे खानी हो उससे पहले जस्ट फ्राई करें। ये गरम गरम बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए सभी लेग पीसेस बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं और आप देख पा रहे होंगे जो स्किन हमने डाला था ना राइस पेपर की, वो बहुत कमाल करती है, इसमें एकदम क्रिस्पी हो गया है। मुंह में पानी आ रही है। चलिए अब इसे सर्व करते हैं। शेजवान चटनी के साथ मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। आप टमाटो केचप के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। ट्राई ज़रूर करें इस रेसिपी को और आपकी डिमांड पे रेसिपी लाई हूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और लाइक कर ही लिया हुआ अभी तक नहीं किया है तो अभी कर दीजिए और कमेंट में बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करिए। चलिए bye bye and take care.